Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आज आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस के लिए रीडिंग होती है, ये एक short reading है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो देखते हैं कि आज वो कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। So we have page of cups, four of swords, five of swords, king of cups, ten of swords, ten of wands, ten ten किसी के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, three of swords and then two of cups. तो यहाँ पे स्कॉर्पियो, जेमिनाई, पाइसीज, ये स्टार साइंस बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली हैं। बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास एस ऑफ पेंटिकल्स है। सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों के एक्स हो सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है एक्स के हवाले से कि ये कोई ऐसे इंसान है जिन्होंने आपको बहुत हर्ट किया। उस टाइम पर आपको लगा कि मे बी उन्होंने चीट किया है आपको और काफ़ी टाइम आप लोग एक दूसरे से दूर रहे। एंड I really feel कि इंसान अब आपकी ज़िंदगी में आकर वापस आपको बताना चाहते हैं कि वो आपसे बहुत प्यार करते थे, वो ट्रूली आपके साथ थे, यानी उन्होंने आपको चीट नहीं किया था जिस वक्त आप उनकी लाइफ में थे, आपके अलावा कोई और नहीं था, और वो फिर से ट्राई करना चाहते हैं, एक दफ़ा फिर से कोशिश करके देखना चाहते हैं कि ये कनेक्शन वर्क करता है या नहीं करता है। सो, ये कोई ऐसे इंसान भी हो सकते हैं कि जिनके साथ आपका थोड़ा टाइम रिलेशनशिप चला था और अच्छी एनर्जी थी, आपको बहुत अच्छा फील हुआ था, मे बी आप बहुत इंटेंसली कनेक्ट उनके साथ कर गए थे, लेकिन उन्होंने अपनी फीलिंग्स ओपन नहीं की थी, फ्लर्ट करते थे, पैशनेट भी थे, अट्रैक्शन भी थी, बट कभी उन्होंने कन्फेस नहीं में भी किया या फिर आम, बस for whatever reason I feel कि आप लोगों की अलहदगी हो गई। बस मुझे ये फील हो रहा है कि ये वो इंसान हैं जिन्होंने उस वक्त अहमियत नहीं दी आपके प्यार को, आपकी प्रेजेंस को, आपके वक्त को इम्पोर्टेंस नहीं दी। उस वक्त आपको बहुत ज़्यादा फॉर ग्रांटेड लिया और अब ये इंसान आपके पास वापस आना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि ये बात चंद दिन पहले की है, बट कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि एक साल हो चुका है इस बात को, या छः महीने हो चुके हैं, तीन महीने हो चुके हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अभी थोड़ा ही टाइम गुजरा है और ये इंसान सडनली अब फील करना शुरू हो गए हैं कि उनको ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए थी, आपको बेहतर ट्रीट करना चाहिए था उन्हें, because they love you. Maybe उनको ये रियलाइज़ हो रहा है। ये भी हो सकता है कि अगर ज़्यादा टाइम हो गया है आपके जाने के बाद और लोगों से उन्होंने कंपैरिजन किया और लोगों से मिले जुले देखा, लेकिन उनका किसी के साथ ऐसा कनेक्शन बना नहीं, ना ही उनको कोई स्पार्क फील हुआ किसी के लिए। मतलब उन्होंने बहुत ज़्यादा कंपेयर किया आपको और लोगों से और उनको रियलाइज़ हुआ कि नहीं, जो आप में बात थी वो किसी में भी नहीं है। सो, हो सकता है कि आपने ये सोचा है कि ऐसे इंसान को आप कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, राइट, जिसको सबने ठुकरा दिया और अब वो वापस आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, और जब आप थे उनकी लाइफ में तब उनको आपकी वैल्यू का अंदाज़ा नहीं हुआ। अब जब और लोगों से उन्होंने कंपेयर किया है और, और लोगों ने उन्हें ठुकराया है, तो अब सडनली उनको रियलाइज़ हो रहा है और वो वापस आना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे लिटरली यही सिचुएशन लग रही है।
कि अब ये इंसान वापस आना चाह रहे हैं और आपको लव ऑफ़र देंगे, आपको I maybe I feel like हो सकता है कुछ बहुत रियल आपको ऑफ़र दें, बट शायद आप एतबार ना कर पाएँ अब उन पर। हो सकता है आप में से कुछ लोग ऑलरेडी मूव ऑन कर चुके हैं, आपकी लाइफ में कोई और है और ये आएंगे तो शायद अब आपके मतलब आपके लिए कोई मायने नहीं रखेगी उनकी कहीं भी कोई भी बात, मतलब आपको फील ही कुछ नहीं होगा जब ये इंसान आपसे दोबारा कांटेक्ट करेंगे। किसी ज़माने में शायद आप बहुत इंटेंसली उनके लिए फ़ील करते थे, अब आपको बिल्कुल भी फ़ील नहीं होगा। आप में से बहुत कम लोगों के लिए I feel like कि आप अभी भी उनसे प्यार करते हैं और आप अभी भी उनका वेट कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ये मैसेज भी आ रहा है, बट कुछ लोगों के लिए I feel के आप शायद मूव ऑन कर चुके हैं और आपको कोई ऐसा इंसान मिल चुका है जो आपको बहुत ज़्यादा प्यार दे रहा है, केयर दे रहा है और अब आपको इन एक्स की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड I feel like कि अब आप उनसे रिवेंज भी नहीं लेना चाहते। आप ऐसी एक पोजीशन, एक ऐसी जगह पर इतना मूव ऑन लाइफ में कर चुके हैं कि आपके लिए बिल्कुल मैटर नहीं करता है कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। वो आपसे जो कहेंगे भी आपको कुछ भी फील नहीं होगा। उनके लिए आपके दिल में ना नफ़रत है ना मोहब्बत है, मतलब जैसे एग्जिस्ट ही नहीं करता ना कोई इंसान, ऐसे हो चुका है कुछ लोगों का। तो कुछ लोगों के लिए बड़ा ये मैसेज आ रहा है स्ट्रेट। सो I feel कि ये जो भी इंसान है इन्होंने काफ़ी सोचा है आपके बारे में, काफ़ी बोझ रहा उनके दिल पे, काफ़ी रियलाइजेशन हुई उन्हें कि जो कुछ भी उन्होंने आपके साथ किया, जैसे हर्ट किया, मे बी उनको इस चीज़ का कारमा मिल चुका है, इस बात की सज़ा मिल चुकी है जिस तरह उन्होंने आपको फॉर ग्रांटेड लिया और हर्ट किया। सो इसलिए जैसे कोई इंसान ठोकर खाने के बाद वापस आता है ना, इस तरह से ये इंसान वापस आपकी लाइफ में आना चाहते हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा आपने मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में, और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then love you lots, bye bye.